Hello guys, welcome to JK study circle. जैसा कि आप जानते हैं, हमारे इस चैनल पे upsc JKPSC 2022 का कोर्स लॉन्च हो चुका है और आज का हमारा टॉपिक है lakes in india. ज़्यादा वक्त ना लेते हुए चलिए स्टार्ट करते हैं हमारा आज का topic lakes in india. Guys, lakes, सबसे पहले लेक होती क्या है, सबसे पहले हमें ये मालूम करना पड़ेगा what is lake. Guys, lake is an area of variable size filled with water localized in a basin that is surrounding by a land. Guys, आप जैसे मान लीजिए कि एक ज़मीन है, उस पर कभी एक खड्डा पड़ जाता है और इसमें जब पानी फिल करता है तो तब हम इस, ये जो पानी अंदर इसके अंदर स्टोर हो गया तब हम इसको बोलते हैं lakes. तो इसके चारों ओर क्या होती है, ज़मीन होती है, that is surrounded by a land. वही लिखा हुआ है रिवर और other outlet that serves fed और ड्रेन दी लेक। मतलब इसका कहने का मतलब है कोई भी रिवर आके इसे फेड करती है या इसमें से बाहर निकलती है lakes, लेक से। लेक किसी रिवर का सोर्स भी हो सकता है, ज़रूरी नहीं है वो सोर्स हो, सोर्स हो भी सकता है और नहीं भी हो सकता। ठीक है गाइस, फिर नेक्स्ट हम बात करते हैं lakes lies on the land और not part of the ocean. अब ये देखो फॉर एग्जांपल ये हमारी जो चिलिका लेक है ये ओशियन के किनारे लाई करती है और ये ओशियन का वाटर से ये फेड होती है। तो इस जो ओशियन के पास जो भी मैक्सिमम lakes होती हैं उनको हम क्या बोलते हैं, लगून्स। ठीक है गाइस, तो जो लैंड्स पर लेक होती हैं ये हो डिस्टिंक्ट फ्रॉम लगून्स, ये लगून से बिल्कुल अलग होती हैं। ये शैलो बॉडी होती है वाटर की जो कि सेपरेट करती है larger body of water by barrier, island और रीफ से गाइस। फिर नेक्स्ट हम बात करते हैं lakes are also larger and deeper than ponds. जो lakes होती हैं वो लार्ज होती हैं और डीप होती हैं as compare to ponds, though there are no official और साइंटिफिक डेफिनेशन। सो इसकी कोई भी ऑफिशियल और साइंटिफिक डेफिनेशन lakes की नहीं है। Lakes can be contrasted with rivers और streams which are usually flowing. However, most lakes are fed and drained by rivers and streams. जो मोस्ट ऑफ lakes हैं indian lakes, वो उनको कौन फेड करते हैं, रिवर करते हैं गाइस। नेक्स्ट हम बात करें टाइप ऑफ lakes. अब lakes हमारी कितने टाइप्स की होती हैं, अब हम उसको डिस्कस कर लेते हैं।
सबसे पहले आप देख सकते हैं guys, types of lakes. Types of lakes हमारी ब्रॉडली टू टाइप्स की होती हैं, एक होती है नेचुरल lakes और एक होती है हमारी आर्टिफिशियल lakes. और इसमें भी हमारी होती हैं जैसे वॉल्केनिक लेक। वॉल्केनिक लेक कैसे होगी, जैसे for example eruptions of lava होता है माउंटेन्स पे और यहाँ पे क्या पड़ जाता है, खड्डा पड़ जाता है, इसको बोलते हैं हम क्रिएटर। और आफ्टर सम टाइम इसमें जब बारिश होती है और इसमें वाटर फिल कर जाता है तो तब यहाँ पे जो लेक बनती है उसको हम बोलते हैं वॉल्केनिक लेक। और ऑक्सबो लेक कैसे बनती है ये हम आगे मैं आपको दिखाऊंगा। ये होता है मेंडरिंग्स ऑफ रिवर। अब जैसे रिवर इस तरीके से फ्लो कर रही है, आफ्टर अ लॉन्ग टाइम यहाँ पे क्या होता है, डिपॉजिट करती है वो अपने साथ जो भी सैंड लेके आती है डिपॉजिट कर देती है और यहाँ पे ये एरिया इसका कट हो जाता है और ये ये यहाँ से ऐसे फ्लो करना शुरू कर देती है और ये जो बना देती है यहाँ पे बन जाती है हमारी ऑक्सबो लेक। और फिर नेक्स्ट हमारी आती है ग्लेशियल लेक। फॉर एग्जांपल हमारे जो ग्लेशियर्स होते हैं वो पिघल कर जब नीचे आते हैं और नीचे एक खड्डा टाइप बना देते हैं और इसमें वाटर फिल हो जाता है, तो इसको हम बोलते हैं ग्लेशियल लेक। फिर टेक्टोनिक लेक क्या होती है, जैसे हमारे आपको पता है कि हमारी जो प्लेट्स होती हैं वो क्या करती हैं, एक दूसरे से जब अलग होती हैं तो यहाँ पे एक वो बना देती हैं, गैप बना देती हैं। ये प्लेट इस तरफ मूव हो रही है, ये इस तरफ मूव हो रही है, जब इसमें गैप बन जाएगा बहुत सारा और इसमें वाटर जब फिल करना शुरू कर देगा तो तब इसको हम बोल सकते हैं टेक्टोनिक लेक, क्योंकि ये टेक्टोनिक एक्टिविटी से due to movements of plates, ठीक है, ये बन जाती है, डाइवर्जेंट बाउंड्रीज बनाती है, तब ये हमारी बनती है यहाँ पे क्या, यहाँ पे हमारी बनती है टेक्टोनिक lakes. फिर गाइस हमारी होती है artificial lake. Artificial lakes for example कोई रिवर जा रहा है, वहाँ पे हमने डैम बना दिया और यहाँ पे जो वाटर रिजर्वायर बना इसको हम बोलते हैं आर्टिफिशियल lakes गाइस। फिर हम नेक्स्ट बात करते हैं नेचुरल lakes के बारे में। अब नेचुरल lakes आप देख सकते हैं कैसे बनती है। Natural lakes are generally found in mountainous area. ये माउंटेनियस एरिया होती है वहाँ पे बनती है, या रिफ्ट जोन हो वहाँ पे, and area with ongoing glaciation, जहाँ पे ग्लेशिएशन का प्रोसेस हो वहाँ पे ये lakes बनती है। Natural lakes are formed through a number of processes, ये नंबर ऑफ प्रोसेसेस के थ्रू बनती है। सबसे पहले हम बात करते हैं tectonic movement of mountain range can create a bowl shaped depression that accumulate water from the lakes. जैसे आपको ये बताया कि ये देखो, जैसे इसमें ये दरारें पड़ना शुरू हो गई, ये बाउंड्री इस तरफ मूव करेगी, ये इस तरफ मूव करेगी, इसमें गैप पैदा हो जाएगा और आफ्टर सम टाइम जब वाटर कहीं से भी आएगा, चाहे वो रिवर से आए चाहे वो रेनफॉल से आए और यहाँ पे ये इसको डिपॉजिट हो जाएगा तो यहाँ पे ये बना देगा lakes. और लैंडस्लाइड और glacial blockage leads to lake formation. For example यहाँ पे ये देखिए, जैसे यहाँ पे हमने तो डैम बनाया बट यहाँ पे कभी लैंडस्लाइड हो गया तो ये यहाँ पे बंद हो गया और यहाँ पे जो रिजर्वायर बन गया उससे भी हमारी बन जाती है lake. Salt lake from where there is no natural outlet, hence here the water table has higher than normal salt content. Salt lake वहाँ, वहाँ पे बनती है जहाँ पे उसका नेचुरल आउटलेट नहीं होता, मतलब वहाँ पे पानी डिपॉजिट तो हो गया बट वो वहाँ से बाहर नहीं जा सकता, तो उसमें क्या होता है, सॉल्ट कंटेंट बहुत ज़्यादा होता है। और oxbow lakes are formed by meandering of rivers that flow across a flood plain and get cut off. जैसे मैंने आपको बताया ये रिवर ऐसे पहले जा रहा था, पहले शायद ऐसे जा रहा होगा, ठीक है गाइस, तो आफ्टर सम टाइम यहाँ पे डिपॉजिट होना शुरू हो गया और रिवर्स ने अपना रास्ता चेंज कर दिया, यहाँ पे इरोजन होना शुरू हुआ होगा साइल का, तो रिवर इस तरह से मूव करना शुरू हो गया होगा, तो इसको हम बोलते हैं ऑक्सबो लेक। नेक्स्ट हम बात करते हैं आर्टिफिशियल की लेक के बारे में। Artificial lake constructed for industrial और एग्रीकल्चर यूज़। हम इनको स्पेशली इंडस्ट्रियल पर्पस के लिए या एग्रीकल्चर यूज़ के लिए हम इनको बनाते हैं। क्यों? हाइड्रो इलेक्ट्रिक पावर जनरेशन के लिए भी इसको बनाते हैं। डोमेस्टिक वाटर सप्लाई, अगर किसी सिटी को वाटर सप्लाई करना होगा वहाँ पे हमें आर्टिफिशियल लेक बनानी पड़ेगी। इसकी एग्जांपल है Guru Gobind Sagar is an example of artificial lake. It support Bhakra Nangal hydel project. Bhakra Nangal hydel project Gobind Sagar lake पे प्रेजेंट है। और सेकंड कोडईकनाल लेक तमिलनाडु में है, ये अदर एग्जांपल है आर्टिफिशियल लेक की, ये मैन मेड लेक है। फिर नेक्स्ट बात करते हैं टाइप्स ऑफ लेक। अब lakes कितने टाइप्स की होती हैं? ये टू टाइप्स की होती हैं, एक होती है हमारी फ्रेश वाटर और एक होती है हमारी सॉल्ट वाटर लेक। अब हम बात करते हैं टाइप्स ऑफ lakes के बारे में। सबसे पहले tectonic lake. These lakes are formed due to folding and faulting of plates in earth crust. जैसे मैंने आपको बताया कि ये, अ, हमारी प्लेट्स जो हैं इनकी मूवमेंट, अ, होती है, तो इसकी वजह से जो बनती है हम, अ, lakes उनको बोलते हैं टेक्टोनिक लेक। इसकी एग्जांपल है कैस्पियन सी, ठीक है, lake Baikal, Tso Moriri and Pangong Tso जो हमारी लद्दाख में है, ये एग्जांपल है हमारी टेक्टोनिक lakes की। Guys these are the important lakes which should be remembered, ठीक है गाइस। फिर उसके बाद आती है हमारी crater lake. Crater lake, these lakes are formed when caldera and craters are filled with water. जैसे मैंने आपको बताया ये क्रिएटर होता है वॉल्केनिक इरप्शन। जब ये डॉर्मेट हो जाते हैं वॉल्केनोस, तो जब इनमें वाटर फॉल करता है और इसमें भर जाता है तो तब यहाँ पे बनती है क्रिएटर लेक। इसकी हमारे पास एग्जांपल है लोनार लेक इन महाराष्ट्र। ठीक है गाइस, फिर उसके बाद हमारी आती है ग्लेशियल लेक। ग्लेशियल लेक कैसे बनती है? These are form to the origin and melting of glacier. जब हमारे ग्लेशियर मेल्ट करते हैं और वो उनका वाटर जो नीचे आता है और नीचे हमारा यहाँ पे डिपॉजिट हो जाता है, यहाँ पे जो हमारी लेक बनेगी इसको हम बोलते हैं ग्लेशियल लेक। ये ग्लेशियल लेक मोस्टली कहाँ पे बनती है? हिमालयन रीजन्स में बनती है गाइस। फिर उसके बाद आती है टाइप्स ऑफ लेक में आगे next oxbow lake. Oxbow lake जैसे मैंने आपको बताया ये बनती है form due to depositional and erosional activities of the river. जैसे यहाँ पे, यहाँ पे इसने डिपॉजिट किया और यहाँ से सॉरी यहाँ पे इसका इरोजन होना शुरू हुआ यहाँ पे, और यहाँ पे जब डिपॉजिट होना शुरू हुआ तो इस यहाँ से बंद हो गया और यहाँ से इस वाटर फ्लो होना शुरू हो गया, तो यहाँ पे बन गई हमारी ऑक्सबो लेक। और लगून्स, ये lagoons form due to deposition of sand bar along with the sea coast. अब यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे ये सैंड डिपॉजिट होना शुरू होगी और इस, इस वाटर बॉडीज़ को यहाँ से इसको ओशन से डिस्कनेक्ट कर दिया और यहाँ पे इसको बन, बन जाते हैं लगून्स। और हमारे जो इसकी एग्जांपल्स हैं चिलिका लेक और पुलिकट लेक, ये है इस लगून्स की एग्जांपल्स। और फिर उसके बाद हमारी आती है आर्टिफिशियल lakes, ये बनती है जो हम खुद बनाते हैं, मैन मेड lakes होती हैं, ये formed by humans for recreational, मतलब टूरिस्ट की आ, को बढ़ावा देने के लिए ऐसी चीज़ें की जाती हैं। फॉर एग्जांपल इसकी हमारी आप लगा सकते हैं सुखना लेक चंडीगढ़ में। और hydrological, economical and ecological and economical purpose के लिए ये बनाई जाती हैं, जिस पे हम फॉर एग्जांपल हमारा भाखड़ा नंगल डैम हो गया, सलाल प्रोजेक्ट हो गया, बगलिहार हो गया, जो हाइड्रो पावर मतलब प्रोड्यूस करने में हेल्प करे, वो lakes जो होती हैं उनको हम बोलते हैं आर्टिफिशियल लेक। और उसके बाद हम some important lakes of India की बात करें तो इसमें हमारी आप देख सकते हैं पुलिकट लेक, ये हमारी आंध्र प्रदेश में है, कोलेरू लेक आंध्र प्रदेश में है, दीपोर लेक असम में है, कंवर लेक बिहार में है, हिमरसर लेक गुजरात में है, कंकरिया लेक गुजरात, बदखल लेक हरियाणा, ब्रह्म सरोवर हरियाणा, चंद्रताल हिमाचल प्रदेश, महाराणा प्रताप सागर हिमाचल प्रदेश। और उसके बाद डल लेक की बात करें, ये हमारा जे एंड के में, और वुलर लेक ये हमारी जम्मू कश्मीर में है।
और Agara lake Karnataka, Ulsoor lake Karnataka, Kuttanad lake Kerala, Sasthamcotta lake Kerala, इसको हम क्वींस ऑफ लेक भी बोलते हैं गाइस। ठीक है गाइस, ये आपको एग्जाम में पूछा जाता है कौन सी लेक को क्वींस ऑफ लेक बोला जाता है, तो इसको सिस्टम कोटा लेक को बोला जाता है। भोजताल लेक मध्य प्रदेश, शिवसागर लेक महाराष्ट्र, लोथक मणिपुर और उमियम लेक मेघालय में। तामदिल लेक ये मिजोरम और Chilika lake Orissa. This is the brackish water lake. फिर नेक्स्ट हम बात करते हैं हरीके, हरीके पंजाब में, Kanjli Punjab, Sambhar lake Rajasthan, Tsomgo lake Sikkim, Chembarambakkam lake ये तमिलनाडु, हुसैन सागर तेलंगाना, गोविंद बल्लभ पंत सागर उत्तर प्रदेश, बेला सागर उत्तर प्रदेश और भीमताल उत्तराखंड में है गाइस। और कालावेली ये तमिलनाडु में है। अब आपको मैप के थ्रू बताते हैं कौन सी कहाँ पे है। ये देखो हमारे लद्दाख में पैंगोंग सो और सो मोरीरी, और हमारे जम्मू कश्मीर में वुलर लेक, डल लेक और मानसर सुरिनसर लेक, ये हमारे जम्मू कश्मीर में। हिमाचल प्रदेश की बात करें, यहाँ पे चंद्रताल, पोंग डैम और रेणुका डैम, ये हमारे हिमाचल प्रदेश की lakes है। उत्तराखंड में भीमताल और रूपकुंड लेक, ठीक है गाइस। और बिहार की बात करें हम अगर, तो यहाँ पे कंवर लेक है, असम में दीपर बील लेक है, लोकतक लेक मणिपुर में है, रुद्र सागर लेक त्रिपुरा में है। और उसके बाद उड़ीसा की बात करें तो भीतरकनिका और चिलिका लेक, नागार्जुन तेलंगाना में, और कोलेरू लेक आंध्र प्रदेश और पुलिकट लेक भी हमारी आंध्र प्रदेश में है। केरला की बात करें हम यहाँ पे, और वेम्बानंद लेक, षष्टम कोटा लेक, अष्टमुडी लेक और कायमकुलम लेक, ये हमारी केरला में है। और महाराष्ट्र की बात करें, शिवसागर लेक, लोनार लेक और सलीम अली लेक, ये हमारी महाराष्ट्र में। भोजताल लेक हमारी आ गई यहाँ मध्य प्रदेश में। और गुजरात की बात करें, नाल सरोवर और सरदार सरोवर डैम, यहाँ पे हमारा स्टैचू ऑफ यूनिटी है, ये हमारी आती है गुजरात में। और राजस्थान की बात करें, सांबर लेक, नक्की लेक और दीपार लेक। और हरियाणा की हम बात करें, यहाँ पे हरीके वेटलैंड। गाइस ये है हमारी, मैंने आपको मैप के थ्रू बताया कौन कौन सी लेक हमारी कहाँ पे है। और उसके बाद हम एक एक लेक को डिस्कस करते हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं वुलर लेक की। ये लार्जेस्ट फ्रेश वाटर लेक है इंडिया की और इसकी लोकेशन है बांदीपुर कश्मीर में। जो झेलम रिवर है और मधुमती इसकी मेन स्ट्रीम है जो इसमें आके इसको फेड करती हैं गाइस।
Lake basin was formed as a result of tectonic activity. Guys ये बनी है टेक्टोनिक एक्टिविटीज से, जैसे मैंने बताया कि प्लेट्स की डाइवर्जेंट बाउंड्रीज की वजह से ये लेक फॉर्म्ड हुई है। The origin may also attributed to a Kashmiri word Wul. Wul का मतलब होता है फिजर और गैप, गैप मतलब वुल, इसी के नाम पे हमने इसका वुलर रखा हुआ है कि मतलब ये गैप के थ्रू क्रिएट की गई हुई लेक है। Wular lake also said to be remnant of Satisar lake. यहाँ पे आपको मालूम होगा कि हमारे कश्मीर में पहले एक सतीसर लेक होती थी, उसको रेमिनेंट, उसको सुखा कर बनाया था कश्मीर, बट उसका कुछ जो वाटर था वो रह गया था और वो ही आज वुलर में है, तभी इसको इसको बोलते हैं remnant of Satisar lake. In ancient time Wular lake was also called Mahapadmasar. Ancient time में इसको महापद्मसार बोलते थे। नीलमत पुराना में इसका भी मेंशन किया गया है और इसको यहाँ पे बोला गया है महापद्म मसार्स। ठीक है गाइस, और जो हम आगे बात करें इसकी, तो जो लेक है give rise the high leaping waves in afternoon. इसमें बहुत मतलब वेव्स उठती हैं आफ्टरनून के टाइम, उसको लोला बोलते हैं संस्कृत में, और इसको therefore it was also being called Ulola, और इसको लोला भी बोलते हैं। Lake has a small island, इसमें एक छोटा सा आइलैंड है जिसको हम बोलते हैं जैनालंग, और इसको ramsar साइट घोषित किया गया 1990 में। ये देखिए गाइस, ये है हमारी वुलर लेक, ये हमारी वुलर लेक, ये हरि पर्वत फोर्ट है, ये हमारा हरि, ये हमारा हरि पर्वत फोर्ट है ये सर। ठीक है गाइस, और यहाँ पे हमारी ये, ये वुलर लेक ये। फिर उसके बाद हम बात करते हैं हमारे डल लेक के बारे में। डल लेक भी श्रीनगर में है और इसको हम jewel in the crown of Kashmir भी बोलते हैं, या श्रीनगर जेवल भी बोलते हैं, या लेक ऑफ फ्लावर भी बोलते हैं। इसका एरिया 18 स्क्वायर किलोमीटर है और इसको मेंशन किया गया है महासरित एंशिएंट टाइम में, संस्कृत टेक्स्ट में। और the wetland is divided into causeway into four basin. इसको, इसके wetlands को चार बेसिन में डिवाइड किया है, जिसको पहला बोलते हैं गगरीबल, फिर लोकटक डे, लोकटक डल और बोध डल और लास्ट नागिन। लोकटक डल और Bodh Dal each have an island, इस पे एक एक आइलैंड बना हुआ है जि, जिसको हम बोलते हैं रूपलंक और चार चिनारी, जो हमारा लोटक डल पे है और बोध डल पे सोनालंक है। ठीक है गाइस, और जो है द फ्लोटिंग गार्डन जो हमारा ये इस डल लेक में है उसको हम राड़ बोलते हैं कश्मीरी में। और यहाँ पे क्या होता है, जो लोटस फ्लावर्स होते हैं इनका ब्लॉसम्स होता है जुलाई और अगस्त के महीने में। और एशिया का जो लार्जेस्ट ट्यूलिप गार्डन है वो भी डल लेक के किनारे है। जो मुगल गार्डन्स हैं शालीमार बाग और निशात बाग वो भी हमारे जो हैं डल लेक के किनारे हैं गाइस। ये देख सकते हैं आप हमारी डल लेक, ये डल लेक, ये हमारी शिकाराज और बोट्स हैं, ये हमारे शिकाराज हैं और ये पीछे हरिपर्वत फोर्ट है। फिर गाइस नेक्स्ट बात करते हैं हम भीमताल लेक की। भीमताल लेक उत्तराखंड में है। ये भीमताल लेक का भीमताल नाम क्यों पड़ा? यहाँ पे भीमताल टाउन है जो कि कुमाऊं रीजन में है। यहाँ पे एक मेजनरी डैम है जो बनाया गया था 1883 में, creating a storage facility. It is the largest Nainital, it is the largest lake in Nainital district. ये नैनीताल डिस्ट्रिक्ट में सबसे बड़ी लेक है। और लेक नैनीताल और ये जो है हमारी, इसको लेक डिस्ट्रिक्ट भी बोलते हैं। It is the largest lake in Kumaon region. ये कुमाऊं रीजन की सबसे लार्जेस्ट लेक है और सी शेप्ड लेक है हमारी, कौन सी? यही भीमताल लेक। अब हम नेक्स्ट बात करते हैं हमारी नैनीताल लेक के बारे में। नैनीताल लेक ये हमारी जो है नेचुरल फ्रेश बॉडी है, natural situated township of Nainital में ये लोकेटेड है उत्तराखंड स्टेट में, और ये किडनी शेप्ड और क्रिसेंट शेप में है। ठीक है गाइस, जो नैनीताल लेक है वो किडनी शेप्ड लेक है। उसके बाद हम बात करते हैं रूपकुंड लेक के बारे में, उत्तराखाई। ठीक है गाइस, रूपकुंड इसको मिस्ट्री लेक भी बोलते हैं और स्केल्टन लेक भी बोलते हैं। ये हाई एल्टीट्यूड ग्लेशियर लेक है उत्तराखंड स्टेट में। Roopkund is widely known for hundred of ancient human skeleton found at the edge of the lake. और इसको इसलिए बोलते हैं यहाँ पे आज भी जो है ह्यूमन स्केलेटन मिलते हैं। गाइस ये क्यों मिलते हैं ये हम आगे देखते हैं। The human skeleton remain are as visible in the bottom when snow melt. जब इसमें स्नो मेल्ट हो जाती है तो जो ह्यूमन स्केलेटन है ये हमें इस लेक में दिखाई देते हैं। Research generally point to a semi-legendary event when a group of people were killed in a sudden violent hailstorm in 9th century. यहाँ पे कहा जाता है एक ग्रुप यहाँ पे विजिट करने गया था और यहाँ पे क्या हुआ कि वहाँ पे हेलस्टॉर्म होना शुरू हो गई और यहाँ पे इनकी डेथ हो गई और आज भी उनके स्केलेटल ही यहाँ पे मिलते हैं गाइस।
फिर उसके बाद हम नेक्स्ट की बात करें नक्की लेक जो कि राजस्थान में है। ये इसको, ये एंशिएंट सेक्रेड लेक है according to Hindu legends. It is called this name because it was dug out with the nails. इसको बताऊँ क्या इसका नाम क्यों रखा गया था? इसका नाम इसलिए क्या था कि ये जो हमने जो जो लेक है ये अपने नाखूनों से खरोद के बनाई गई है। Nakki lake is situated in the Indian hill station Mount Abu in the Aravalli range. Nakki lake जो है यहाँ पे माउंट आबू है और यहाँ पे ये सिचुएटेड है जो कि यहाँ पे अरावली रेंज है। महात्मा गांधी, जो महात्मा गांधी की एशेज थी वो इसी लेक में यहाँ पे विसर्जित की गई थी ट्वेल्थ फेब 1948 को, और यहाँ पे गांधी घाट भी कंस्ट्रक्ट करवाया गया था। फिर नेक्स्ट बात हम करें सांबर लेक के बारे में। सांबर लेक राजस्थान में है। ये India largest inland salt lake है और it is a bowl shaped like in circle historical Sambhar lake town. Mahabharat में मेंशन किया गया है Sambhar lake as a part of kingdom of demon king Vrishaparva. Vrishaparva जो सांबर लेक है ये इसके इसके मतलब किंगडम का पार्ट हुआ करती थी, वृषपर्वा के किंगडम का। अब ये देख सकते हैं गाइस सांबर लेक अभी ये सूखी हुई है, तो ये आप यहाँ पे देख सकते हैं। फिर उसके बाद हम बात करते हैं दिबार लेक के बारे में। Debar lake also known as Jaisamand lake, इसको जयसमंद लेक भी बोलते हैं। ये India first and world oldest historical and second largest artificial fresh water lake है इंडिया की दिबार लेक। ये कहाँ पे है? उदयपुर डिस्ट्रिक्ट ऑफ राजस्थान, या उदयपुर डिस्ट्रिक्ट में है गाइस दिबार लेक। फिर पुष्कर लेक, ये पुष्कर लेक भी राजस्थान में है। ये पुष्कर अजमेर में है, district in Rajasthan. Pushkar lake is sacred lake of the Hindu, ये भी एक सेक्रेड लेक है। फिर उसके बाद हम बात करते हैं नाल सरोवर लेक के बारे में। ये गुजरात में है गाइस। ये लार्जेस्ट यहाँ पे बर्ड सेंचुरीज है और इसको ना, नाल सरोवर को टैप लेक भी बोलते हैं गाइस। नल का मतलब ही होता है टैप, दैट्स वाई इसको टैप लेक भी बोलते हैं। ये फेमस है टूरिस्ट की अट्रैक्शंस के लिए। यहाँ पे बहुत सारे जो बर्ड्स हैं वो माइग्रेटरी बर्ड्स यहाँ पे आते हैं और लोग इसका यहाँ पे एंजॉय करते हैं इसको देखकर। और जो नाल सरोवर wetland है गुजरात में, ये बिगेस्ट wetland है bird sanctuary in this state. फिर गाइस उसके बाद हम करते हैं बात सलीम अली जो कि महाराष्ट्र में है। सलीम अली जो कि थे एक ऑर्निथोलॉजिस्ट थे, ठीक है, इनको बर्डमैन ऑफ इंडिया भी बोला जाता था। और इनका जो है यहाँ पे एक पहले नेशनल पार्क हुआ करता था जे एंड के में, अब इसको गोल्फ कोर्स बना दिया गया। सलीम अली जो सरोवर लेक है, popularly known as Salim Ali तालाब भी इसको बोलते हैं, ये लोकेटेड है near Delhi gate opposite Himayat Bagh Aurangabad में गाइस। फिर उसके बाद हम बात करते हैं लोनार लेक की, ये भी महाराष्ट्र में है। लोनार लेक ये एक क्रिएटर लेक है गाइस। यहाँ पे आप उल्का पिंड जो गिरा था उसकी वजह से ये बनाई बनी हुई है। ये महाराष्ट्र में है। ये created by meteorite collision impact due to Pleistocene epoch में यहाँ पे एक मेट्रॉइड टकराया था, उसकी वजह से ये बनी है। It is one of four known hyper velocity impact crater in basaltic rock anywhere on earth. ठीक है, ये चार में से एक लेक है जो कि बसाल्टिक रॉक के इम्पैक्ट से बनी हुई है। जो बाकी तीन बसाल्टिक इम्पैक्ट हुए थे वो कहाँ है? साउथ ब्राज़ील में है गाइस। ये देख सकते हैं आप, यहाँ पे मेट्रोराइट गिरा था और यहाँ पे ये लेक बनी थी, इसको बोलते हैं लोनार लेक। भोजताल लेक गाइस, ये मध्य प्रदेश में है, इसको अपर लेक भी बोलते हैं या बड़ा तालाब भी बोलते हैं। अनटिल टू थाउजेंड अलेवन इसका बाद में रीनेम कर दिया था, भोजताल रख दिया था, क्योंकि ये यहाँ पे एक राजा होते थे भोज, उनके ऑनर में ये रखा गया। यहाँ पे भोज wetland है जो कि ramsar साइट है। It is surrounded by Van Vihar national park on the south. इसके साउथ में जो है वन विहार नेशनल पार्क है गाइस। उसके बाद आता है गोविंद बल्लभ सागर डैम, ये आर्टिफिशियल लेक है guys. Govind Ballabh, it is the largest artificial lake. Rihand Dam is concrete gravity dam located at Pipri, Sonbhadra district in Uttar Pradesh. It is located on Rihand river. ये रिहांद रिवर पे लोकेटेड है गाइस। और ये जो रिहांद रिवर, ये ट्रिब्यूटरी किसकी है? सोन रिवर के। और सोन रिवर ट्रिब्यूटरी किसकी है? गंगा की। फिर उसके बाद बात करते हैं हम कंवर लेक की, ये बिहार में है। इसको कंवर ताल भी, कबर ताल भी और कबर ताल wetland भी बोलते हैं। ये बेगूसराय डिस्ट्रिक्ट बिहार में है और Asia largest fresh water oxbow lake है गाइस। और ये किस तरीके से बनी थी, जैसे मैंने बताया, ये मेयांडरिंग से बनती है और ये मेयांडरिंग गंडक रिवर की मेयांडरिंग से बनी हुई है। In November 2022 the Ministry of Environment, Forest and Climate Change ने इसको डिक्लेयर कर दिया था first Ramsar site of Bihar.
फिर उसके बाद आती है शस्टम कोटा लेक। ये है गाइस केरला में है और ये इसका ड्रिंकिंग के लिए यूज़ करते हैं बिकॉज इसमें एक लार्वा पाया जाता है कैवाबोरस, जो कि कंज्यूम करता है बैक्टीरिया जो वाटर में प्रेजेंट होते हैं। सो ये उस वाटर को पीने लायक बना देता है, तो सो इसको यहाँ पे ड्रिंकिंग पर्पस के लिए यूज़ करते हैं इसके वाटर को। इसको बोलते हैं क्वींस ऑफ लेक, जैसे मैंने आपको पहले बता चुका हूँ। फिर उसके बाद जो लेक है, the lake is named after ancient Sastham Sastha temple. ये यहाँ पे एक सस्ता टेंपल है, उसकी वजह से इसका नाम पड़ा सस्तम कोटा लेक। ठीक है गाइस। फिर उसके बाद हम बात करते हैं नेक्स्ट विम्बान वेबानंद लेक। ये भी केरला में है, लॉन्गेस्ट लेक है इंडिया की। It is known as Punnamada lake in Kuttanad and Kochi lake in Kochi. Kochi में इसको कोची लेक बोलते हैं और पुन्नामाडा बोलते हैं कुट्टानाड में। और the lake is fed by ten rivers flowing into it. इसमें मतलब दस रिवर इसको आके फेड करते हैं, जिनमें से इम्पोर्टेंट रिवर्स हैं Achankovil, Manimala, Meenachil river, Muvattupuzha river and Pamba river and Periyar river का। ये सेकंड लार्जेस्ट ramsar साइट है इंडिया की, only after Sundarbans in the West Bengal. West Bengal में यहाँ पे सुंदरबन है और उसके बाद ये सेकंड लार्जेस्ट है। ठीक है गाइस। और उसके बाद जो नेहरू ट्रॉफी रेस होती है वो भी इस यहाँ पे ही कंडक्ट करवाई जाती है गाइस, वेबानंद लेक में। ये देख सकते हैं गाइस। फिर परियार लेक, ये भी गाइस केरला में है। Periyar is form by construction of dam across Mullaperiyar river पे डैम बनवाया था अठारह सौ पचानवे में, उस लेक को बोलते हैं परियार लेक। यहाँ पे परियार वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है जो एलिफेंट रिजर्व रिजर्व है, ये लोकेटेड है on the bank of Periyar lake. फिर बात करें हम कलेरू लेक के बारे में, ये आंध्र प्रदेश में है, largest shallow fresh water lake है एशिया की। कृष्णा गोदावरी के बीच में ये पाई जाती है। और the lake is directly fed by directly by water from seasonal Budameru and Tamil Meru streams. इसको फेड करती हैं बुद्धा मेरू और तमिल मेरू स्ट्रीम्स। ठीक है गाइस, कलेरू लेक को। और जो अट्टापक्का बर्ड सेंचुरी है वो भी कलेरू लेक पे स्थित है। फिर उसके बाद आप बात करते हैं पुलिकट लेक। पुलिकट लेक भी जो है ये सेकंड ब्रैकिश वाटर लेक है, लगून है इंडिया में। It lies in Andhra Pradesh and Tamil Nadu.
टू रिवर्स इसको फेड करती हैं इस लगून को। एक है अराई रिवर एंड कलंगी रिवर। जो बकिंघम कनाल है ये इस पार्ट लगून का पार्ट है इसके वेस्टर्न साइड में। ये large spindle shape barrier island यहाँ पे है एक, जिसको श्री हरिकोटा बोलते हैं। ये सेपरेट करता है इस लेक को बे ऑफ बंगाल से। Sriharikota is home of Satish Dhawan Space Centre और श्रीहरिकोटा रेंज, जहाँ पे सतीश धवन स्पेस सेंटर भी है। यहाँ से हमने अपना लॉन्च किया था चंद्रयान वन। ये फर्स्ट लूनार स्पेस मिशन था। ये आप देख सकते हैं गाइस, यहाँ पे आ गया ये श्री हरिकोटा, ये हमारी पुलिकट लेक और यहाँ पे ओशियन है। फिर उसके बाद आती है हुसैन सागर लेक। हुसैन सागर लेक गाइस तेलंगाना में है। द लेक हैदराबाद में है। इसको बनाया था हज़रत हुसैन शाह वली ने 1562 में, during the rule of Ibrahim Quli Qutb Shah के रूल में बनाया था। अल्टरनेटिव इसको टैंक बंद भी कहते हैं। It is fed by river Musi, इसको रिवर मोसी फेड करती है। Connect twin city of Hyderabad and Secunderabad. Hyderabad और सिकंदराबाद को ये कनेक्ट करती है। मेजर अट्रैक्शन है हुसैन सागर का बुद्धा स्टैचू है यहाँ पे, जो के रॉक ऑफ जिब्राल्टर पर, या ये सेंटर ऑफ लेक में इसको बनाया गया है। फिर उसके बाद बात करें हम चिलिका लेक की। चिलिका लेक उड़ीसा में है। ब्रैकिश वाटर लगून है गाइस। ये लार्जेस्ट कोस्टल लगून है इंडिया का। और चिलिका लेक जो है लार्जेस्ट विंटरी ग्राउंड है माइग्रेटरी बर्ड्स के लिए। Guys Chilika is home of only known population of Irrawaddy dolphins भी यहाँ पाई जाती हैं। In 1981 Chilika lake was designated first Indian wetland international importance under Ramsar convention guys. ये देख सकते हैं आप गाइस, ये है हमारी चिलिका लेक। फिर उसके बाद आती है हमारे लोटक लेक, जो कि है मणिपुर में। ये लार्जेस्ट फ्रेश वाटर लेक है। लोटक का मतलब होता है स्ट्रीम और टक का मतलब होता है द एंड। यहाँ पे फुमिडीज हैं। फुमिडीज क्या होती हैं? Heterogeneous mass of vegetation, soil and organic matter at various stages of decomposition floating over it guys. Keibul Lamjao national park भी इसी पे लोकेटेड है। और यहाँ पे क्या पाया जाता है? Sangai Manipur brown alter deer. Loktak day observe किया जाता है फिफ्टीन ऑफ अक्टूबर को, और इसको ramsar कन्वेंशन के अंदर twenty third of March nineteen nineteen को यहाँ पे इसको डाला गया था।
ये है हमारा मन, ये देखो गाइस, ये है हमारी लोकटक लेक, ये देखो ये है फुमिडीज और फ्लोटिंग पार्क। उसके बाद है सोलामो लेक, ये हमारी सिक्किम में है, इसको चोलामो भी बोलते हैं और चोलामो भी बोलते हैं। ये हाईएस्ट लेक है इंडिया की, ये नॉर्थ सिक्किम में पड़ती है, about four kilometre south west of international border of China. It is fed by Zemu glacier, इसको फेड करता है, और कंगस्ते ग्लेशियर और फनूरी ग्लेशियर। ये सोर्स है तीस्ता रिवर का, चोलामू लेक जो है ये तीस्ता रिवर की सोर्स है। फिर उसके बाद आता है गुरु डोंगमार लेक, ये भी सिक्किम में है, ये one of the highest lake है वर्ल्ड की और इंडिया की। The lake name after Guru Padmasambhava, also known as Guru Rinpoche. ये फाउंडर हैं तिब्बतियन बुद्धिज़्म के, जिनने यहाँ पे विजिट किया था एट्थ सेंचुरी में गाइस। उसके बाद आती है सोंगमो लेक, ये सिक्किम में है। सोंगमो को चांगू लेक भी बोलते हैं, ये इस सिक्किम में है। ये the lake is venue for Guru Purnima festival. Jhakris of Sikkim assemble at the lake and derive benefit from the healing qualities of the lake water. Guys एक तरीके से आप इसको मान सकते हैं सोगमो लेक को, ये सेक्रेड लेक है गाइस। फिर उसके बाद आती है हमारी बारापानी लेक, ये मेघालय में है। बारापानी और उमायम लेक ये जो है शिलोंग में है। The origin of lake 1965 due to यहाँ पे बनाया गया था Umiam Umtru hydro electric project, the first hydro project in north east region of India. Umiam Umtru जो है ये फर्स्ट हाइड्रो प्रोजेक्ट था नॉर्थ ईस्ट रीजन में। ठीक है गाइस, जैसे मैं ये मैं आपको बता चुका हूँ, ये हमारे जो थे कौन सी स्टेट में कौन कौन सी लेक है ये हम देख चुके हैं मैप पे। और अब हम फैक्ट्स रिलेटेड टू lakes एक बार देख लेते हैं। डीपेस्ट लेक है वर्ल्ड की बाइकाल लेक, ये फ्रेश फ्रेश वाटर लेक है, रशिया में है। लार्जेस्ट फ्रेश वाटर लेक कौन सी है? लेक सुपीरियर है, ये कनाडा और यूएसए के बीच में है। लार्जेस्ट लेक इन वर्ल्ड है कैस्पियन सी, ये Iran, Russia, Kazakhstan, Azerbaijan and Turkmenistan में है। साल्टिएस्ट इनलैंड वाटर लेक कौन सी है? डेड सी है, ये पैलेस्टीन, इसराइल और जॉर्डन में है। लोवेस्ट लेक इन वर्ल्ड है डेड सी है। Largest inland salt water lake in India Sambhar lake है। Fresh water lake Wular lake है जम्मू कश्मीर में। कोस्टल लगून है चिलिका लेक और लार्जेस्ट आर्टिफिशियल लेक है गोविंद बल्लभ सागर रिजर्वायर जो यूपी में है, रिहांद रिवर पे, और रिहांद की ट्रिब्यूट रिहांद की ट्रिब्यूटरी है सन की, और सन जो है गंगा की ट्रिब्यूटरी है। लार्जेस्ट डिस्ट्रिक्ट ऑफ इंडिया कौन सी है गाइस? ये हमारी नैनीताल डिस्ट्रिक्ट है उत्तराखंड में। Country known as land of thousand lake किसको बोलते हैं? फिनलैंड को गाइस।
ठीक है गाइस, ये था आज हमारा lecture lakes in India. I hope आपको ये लेक्चर अच्छा लगा होगा। तो अगर आपको ये लेक्चर अच्छा लगा है तो प्लीज़ शेयर, लाइक, कमेंट, और जो हमारे जो नए बच्चे हैं जो जिनने अभी इस वीडियो को देखा है तो वो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल का आइकन ज़रूर प्रेस कर लें ताकि हमारी हर एक लेटेस्ट वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंच सके। मिलते हैं गाइस नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए good bye, best of luck, thank you.